हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन CGL वालों बच्चों का स्पेशली आ चुका है। आपके जो एग्जाम्स हुए थे चौथे महीने में, अप्रैल में 11 अप्रैल से लेके 21 अप्रैल तक, ssc CGL 2021 के उसका रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है। कट ऑफ क्या गई है वो बताएंगे। उसके पहले आप यहाँ पर लिस्ट देख लो। यहाँ पर चार लिस्ट में आपकी कट ऑफ आई है। लिस्ट वन और यहाँ पर जो है आपका वो है असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर की। सेकेंड लिस्ट आपकी जेएसओ की दिखाई दे रही है। Third list SI statistic investigator investigator and all other post. चौथे लिस्ट में इसके अलावा जितने भी अदर पोस्ट बचते हैं वो सारे इंक्लूड होते हैं। अब आपकी कट ऑफ है नीचे और एग्जाम डेट है, ये दोनों चीज़ें मैं डिस्कस करता हूँ। सबसे पहले जो पहली लिस्ट है इसमें आपकी कट ऑफ कितनी गई है अनरिजर्व कैटेगरी की 159.07, उसके बाद ओबीसी की 153 और उसके बाद एससी एसटी की देखोगे तो 131 और 136। बाकी आप लोग देख सकते हो 10,971 बच्चे यहाँ पर सिलेक्ट हैं। नीचे सेकंड लिस्ट की अगर बात करेंगे तो यहाँ पर आपकी कट ऑफ है अनरिजर्व कैटेगरी की 162। अब फर्स्ट लिस्ट और सेकंड लिस्ट किस पोस्ट के लिए है ये आप यहाँ भी ऊपर चेक करो, और ऊपर इसके पहले मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन कर दिया है आपको। ये सेकंड लिस्ट है, यहाँ पर 3536 बच्चों का सिलेक्शन किया गया है। थर्ड लिस्ट, थर्ड लिस्ट की बात करेंगे तो यहाँ पर कट ऑफ थोड़ी सी कम दिखाई दे रही है आपको 114, ठीक है, 114.84 कट ऑफ आपकी जा रही है। OBC category 95.11, SC ST category 75 और 62 कट ऑफ गई है। 28,032 बच्चों का सिलेक्शन यहाँ पर शो कर रहा है। इसके बाद बचती है आपकी फोर्थ लिस्ट, जिसमें ऑल अदर पोस्ट जिसकी आज जितनी भी आपकी आती है, टोटल आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है 1,13,848 बच्चे जिनका सिलेक्शन यहाँ पर किया गया है। कट ऑफ क्या गई है, अनरिजर्व कैटेगरी की गई है 130, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की गई है 109, एससी एसटी की बात करूं तो 94 और 81 कट ऑफ जा रही है। नीचे कुछ बच्चों के सीट नंबर्स यहाँ पर दिए हुए हैं। Result of the following 88 candidate has been keep withheld in compliance of the various court order. जिनके रिजल्ट शो नहीं हो रहे वो यहाँ पर अपना, आ, अपना नंबर, सीट नंबर देख सकते हैं, क्यों शो नहीं हो रहा है, उनके रिजल्ट्स को विथहेल्ड रखा गया है due to some court orders. इसके बाद हाँ नेक्स्ट है आपका एग्जाम आंसर की कब आएगी, तो आंसर की की भी डेट आपको दी गई है यहाँ पर, आप चेक कर सकते हो 12/7/2022, यानी अभी इसी मंथ की 12 तारीख को आपको आंसर की देखने के लिए मिल जाएगी। और हाँ, अगर नेक्स्ट बात करूं आपका tier 2 और tier 3 का एग्ज़ाम कब होने वाला है, तो वो एग्ज़ाम की डेट यहाँ शो हो रही है आपको एट्थ एंड टेंथ अगस्त 2022। और tier 3 का जो एग्ज़ाम होगा वो होगा 21 अगस्त 2022 को, यानी आपके पास एक ही महीने का टाइम है। यहाँ पर एक महीने में आपको tier 2 और tier 3 दोनों की तैयारी करनी है। तो थोड़ा सा सिलेक्शन हो गया है तो खुशियाँ मनाओ और तुरंत पढ़ाई में लग जाओ, ठीक है। फर्दर और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें दिख नहीं रही हैं, आप लोग चाहो तो कमेंट करके पूछ सकते हो, और कोई अपडेट होती है उसके बारे में डिस्कस कर लेंगे। एमटीएस के एग्जाम्स बेस्ट ऑफ लक आप लोगों के लिए। एमटीएस के एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं, अच्छे से एग्जाम दो, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पता चलेंगे तो हम लोग ज़रूर शेयर करेंगे, कट ऑफ वगैरह डिस्कस करेंगे आने वाले वक्त में। अभी के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you, bye bye.